नमस्कार दोस्तों, कानून के हाथ लंबे होंगे तो अपने घर के होंगे, पुलिस तुर्रम खां होगी तो अपने घर की होगी। अमृत काल में होगा वही जो मोदी जी के सांसदों को लगेगा सही। कन्नौज के सांसद सुब्रत पाठक को नहीं लगा कि अपहरण के आरोपियों को गिरफ्तार करना चाहिए तो पुलिस को गिरफ्तार नहीं करना चाहिए था। अब पुलिस मीडिया में अपनी पिटाई और सांसद द्वारा की गई अपनी ठुकाई का सीसीटीवी फुटेज लेकर घूम रही है, सीसीटीवी फुटेज लीक करवा रही है कि देखो देखो भैया, सांसद सुब्रत पाठक ने, सांसद सुब्रत भाई ने हमको पीट दिया, हमें बहुत ठोका, हमें बहुत मारा। सीसीटीवी में दिख रहा है कि उतरते ही सांसद जी ने दरोगा जी के कान के नीचे जोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया। गाड़ी से उतरते ही मारते मारते सूद दिया। अब इन पुलिस वालों को कौन समझाए कि मीडिया में सीसीटीवी फुटेज लीक करने से कुछ नहीं होता। अब वो दौर चला गया जब सीसीटीवी फुटेज या कुछ मीडिया में लीक करने से बवाल मच जाता था। वो कालखंड पुराना हो गया, वो समय पुराना हो गया। मीडिया अब बिक चुका है, मीडिया अब दलाल हो चुका है, मीडिया अब दोगला हो चुका है, गुलाम हो चुका है। दोस्तों, अब कल्पना कीजिए कि पुलिस के कान के नीचे अगर कोई आम आदमी ऐसी रसीद, पुलिस के कान के नीचे किसी आम आदमी ने ऐसी रसीद फाड़ी होती, ऐसा जोरदार झन्नाटेदार दिया होता और पुलिस को मारने वाला कोई मुसलमान होता या कोई आम आदमी होता तो अब तक क्या हो चुका होता। कोई विपक्ष का नेता अगर पुलिस के दरोगा को पीटने वाला होता, कार से उतरकर लतियाने वाला होता तो अब तक क्या हो चुका होता। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के सांसद की मार को पुलिस वाले प्रसाद समझकर पी गए। जब एफआईआर की रिपोर्ट, जब एफआईआर लिखी थी उस समय सांसद का पता अज्ञात लिखा था, ये इससे आप समझ सकते हैं। और उसमें भी किसी दिन दरोगा बाबू सांसद जी के साथ बैठकर सुलह मशवरा कर लेंगे, वैसे कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन सीसीटीवी सामने आई है तो सवाल ये उठता है कि भाई कोई सांसद पुलिस वालों को, दरोगाओं को कैसे पीट सकता है, कैसे मार सकता है। लेकिन हो कुछ भी सकता है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, चिंतित होने वाली वाला विषय नहीं है। जो लोग ये कहते हैं कि कानून सबके लिए बराबर होता है, वो आपसे बिल्कुल झूठ बोलते हैं, सफ़ेद झूठ बोलते हैं। कानून सबसे पहले आपकी जेब देखता है, फिर आपकी पार्टी देखता है, फिर आपकी जाति देखता है, फिर पद देखता है, उसके बाद ये तय करता है कि आपके साथ क्या सुलूक करना चाहिए, आपको छोड़ दिया जाए या मार दिया जाए। ये वही पुलिस है जो स्थानीय चुनावों में सत्ताधारी पार्टियों के लिए पर्चे फड़वाती है, उनके लिए चुनाव लड़ती है। ये वही पुलिस है जो सत्ता की जूतियां उठाती है और सांसद के हाथों पीटे जाने के बाद कुछ नहीं कर पाती है। तो कुल मिलाकर ये है कि पीटे जाने का वीडियो जारी करके भी बहुत कुछ होने वाला नहीं है, पुलिस के पक्ष में बहुत कुछ होने वाला नहीं है, पुलिस के लिए लोग बोलने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये तब मुमकिन और हो सकता था कि अगर सरकार डबल इंजन की नहीं होती। अगर केंद्र में सरकार दूसरी होती या राज्य में सरकार दूसरी होती, तब हो सकता था कि राज्य सरकार बोलती कि भाई सांसद ने, केंद्र सरकार के सांसद केंद्र के सांसद ने हमारे पुलिस वालों को क्यों पीटा, कोई बोलने वाला हो सकता था। या फिर राज्य में या फिर केंद्र में दूसरी सरकार होती तो ये बोल, ये कोई बोलने वाला होता कि ऐसा क्यों हुआ। लेकिन अमृत काल में सांसद ने दरोगा बाबुओं को पीटा है तो इसे प्रसाद समझकर ग्रहण करना चाहिए। लड़ाई का कोई फ़ायदा नहीं है। जब ब्रजभूषण भाई का मा, मामला यौन शोषण का मामला था, उन पर आरोप लगाने वाले देश की स्टार महिला पहलवान लोग थीं, जब उन लोगों ने घुटने टेक दिए तो पुलिस वाले और दरोगा ये सब कौन सी खेत की मूली हैं। इनका ईमान तो देश में सबसे ज़्यादा बदनाम रहा है और इनके साथ खड़े होने वाला भी कौन है। कानून के हाथों की जगह जब से कानून की जीभ लंबी हुई है दोस्तों, इसमें एक चीज़ और है, क्योंकि जब से पहले कानून के हाथ लंबे हुआ करते थे, लेकिन अब कानून की जीभ लंबी हो गई है, तो जब से उनकी जीभ, कानून की जीभ लंबी हुई है और उस जीभ की पहुंच जब तलवों तक हो गई है, तब से कानून नेताओं की जेब में रख दिया गया है या कानून को नेताओं ने अपनी जेब में रख लिया है। लेकिन फिर भी सिंह नाम राशि वाले दरोगा ये समझते थे कि हम सजाती हैं, लखनऊ वालों से हमारी राशि मिलती है, लेकिन लखनऊ से बड़ा है दिल्ली और दिल्ली से जो टकराएगा वो मारा जाएगा, जैसे ये पुलिस वाले मारे गए कान के नीचे। ये अमृत काल प्रेस और पुलिस दोनों पर भारी है। कन्नौज में सुब्रत भाई का भौकाल है, गोंडा में ब्रजभूषण भाई का राज है, लखीमपुर में टेनी भाई का डंका बज रहा है। अब अमेठी में कल स्मृति ईरानी ने एक पत्रकार को नौकरी से निकलवाने की धमकी दे दी, बोली तुम्हारे मालिक को फ़ोन कर दूंगी। उस पत्रकार ने सिर्फ ये पूछा कि दीदी कुछ बोल दीजिए, आप यहाँ सलोन आई हैं, अमेठी की एक विधानसभा है सलोन, वहाँ पहुँची हैं तो कुछ बोल दीजिए। तो उन्होंने कहा कि तुम अमेठी की जनता का अपमान कर रहे हो, तो तुम्हारी शिकायत मैं तुम्हारे मालिक से कर दूंगी। तो ये है कि डबल इंजन की जगह जो मैं आपसे बता रहा था कि अगर डबल इंजन की जगह अलग-अलग कंपनी के इंजन लगे होंगे रेलगाड़ी में, गाड़ी में, तो फिर कुछ सुनवाई की संभावना बन सकती है, कुछ सुनवाई हो सकती है। लेकिन अभी हाल ये है कि डबल इंजन में एक इंजन पीट रहा है तो दूसरा इंजन ठोक रहा है, दोनों इंजन सिर्फ सीटी बजा रहे हैं और सीटी की आवाज़ इतनी तेज़ है कि लोगों की सिसकियाँ, वो किसी की भी सिसकियाँ हों, पुलिस की सिसकियाँ हों, आम आदमी की सिसकियाँ हों, पत्रकार हों, उन, उन सब लोगों की सिसकियाँ डबल इंजन की सीटी के नीचे दब जा रही है। कहने का मतलब ये है कि सुनवाई शून्य है। ये वीडियो आप अभी ultachasmauc पर देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए और Facebook के पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर करिए। नमस्कार।